नमस्कार, दूरदर्शन उत्तराखंड देखने वाले सभी दर्शकों का हार्दिक स्वागत और अभिनंदन। आपके साथ मैं हूं संध्या सेमवाल। दर्शकों, आज के हमारे कार्यक्रम रोजगार समाचार, जिसके अंतर्गत हम चर्चा करते हैं विभिन्न विभागों द्वारा जारी की गई विज्ञप्तियों के बारे में, जो जारी की जाती हैं केंद्र और राज्य सरकारों द्वारा। तो चलिए बात करते हैं आज की पहली विज्ञप्ति के बारे में। स्टाफ़ सिलेक्शन कमीशन द्वारा कंबाइंड हायर सेकेंडरी लेवल के अंतर्गत भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 1600। इंटरमीडिएट या किसी मान्यता प्राप्त बोर्ड से समकक्ष परीक्षा पास सभी युवा आवेदन कर सकते हैं। 18 से 27 वर्ष आयु सीमा निर्धारित की गई है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 8 जून 2023। अभ्यर्थी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ssc.nic.in पर विजिट कर सकते हैं। एनएलसी लिमिटेड द्वारा male nursing assistant, female nursing assistant, nurse और अन्य विभिन्न पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद हैं 103। शैक्षणिक योग्यता का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग अलग किया गया है। अधिकतम 55 वर्ष के सभी आवेदक आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 1 जून 2023। अभ्यर्थी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट nlcindia.com पर विजिट कर सकते हैं। नेशनल थर्मल पावर कॉरपोरेशन द्वारा असिस्टेंट एग्जीक्यूटिव और असिस्टेंट कमर्शियल एग्जीक्यूटिव के 120 पदों पर विज्ञप्तियां जारी की गई हैं। शैक्षणिक योग्यता का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग अलग किया गया है। अधिकतम 35 वर्ष के सभी युवा आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 25 मई 2023। अभ्यर्थी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ntpc.co.in पर विजिट कर सकते हैं। न्यूक्लियर पावर कॉरपोरेशन ऑफ इंडिया लिमिटेड द्वारा डिप्टी मैनेजर और जूनियर हिंदी ट्रांसलेटर के 128 पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं। शैक्षणिक योग्यता का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग अलग किया गया है। आयु सीमा 18 से 30 वर्ष के बीच निर्धारित की गई है। आवेदन करने के लिए अंतिम तिथि है 29 मई 2023। अभ्यर्थी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट npcilcareers.co.in पर विजिट कर सकते हैं। एसएसबी द्वारा कांस्टेबल के पद पर वैकेंसी जारी की गई है, जिसके लिए कुल पद है 543। शैक्षणिक योग्यता जिसके लिए हाई स्कूल और संबंधित विषय में डिप्लोमा होना रखा गया है। 18 से 27 वर्ष के सभी युवा आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 9 जून 2023। अधिक जानकारी के लिए आप इनकी ऑफिशियल वेबसाइट ssb.gov.in पर विजिट कर सकते हैं।
भारतीय नौसेना द्वारा चार्जमैन ग्रेड टू के तीन सौ बहत्तर पदों पर विज्ञप्ति जारी की गई है। शैक्षणिक योग्यता जिसके लिए संबंधित विषय में डिप्लोमा या डिग्री का होना रखा गया है। 18 से 25 वर्ष के सभी युवा इन पदों पर आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 29 मई 2023। अभ्यर्थी इनकी official website join Indian navy dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं। टीएचडीसी द्वारा engineer, senior engineer, deputy manager और अन्य पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं, जिसके लिए कुल पद है 77। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग-अलग किया गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 5 जून 2023। अभ्यर्थी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट T H D C dot C O dot in पर विजिट कर सकते हैं। एसएसबी द्वारा हेड कांस्टेबल के पद पर विज्ञप्ति जारी की गई है, जिसके लिए कुल पद है 914। शैक्षणिक योग्यता जिसके लिए हाई स्कूल, इंटरमीडिएट और संबंधित विषय में डिप्लोमा होना रखा गया है। 18 से 27 वर्ष के सभी युवा आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 9 जून 2023। आवेदक इनकी ऑफिशियल वेबसाइट S S B dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं। इसरो द्वारा साइंटिस्ट इंजीनियर के पैंसठ पदों पर भर्तियां निकाली गई हैं। आवेदन करने के लिए आवेदक को संबंधित विषय में बीटेक का होना जरूरी है। 21 से 30 वर्ष के सभी युवा आवेदन कर सकते हैं। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 24 मई 2023। अभ्यर्थी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट I P R C dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं। भाभा एटॉमिक रिसर्च सेंटर द्वारा टेक्निकल ऑफिसर, साइंटिफिक असिस्टेंट, तकनीशियन और अन्य पदों पर 4374 भर्तियां निकाली गई हैं। शैक्षणिक योग्यता और आयु सीमा का निर्धारण हर एक पद के लिए अलग-अलग किया गया है। आवेदन करने की अंतिम तिथि है 22 मई 2023। अभ्यर्थी इनकी ऑफिशियल वेबसाइट barc dot G O V dot in पर विजिट कर सकते हैं। तो दर्शकों, ये थी आज की हमारी रोजगार से संबंधित कुछ विज्ञप्तियाँ। उम्मीद करते हैं आज का हमारा ये अंक आपके भविष्य को लेकर जानकारीप्रद होगा। कार्यक्रम से जुड़ी कोई भी राय या जानकारी अगर आप हमारे साथ साझा करना चाहते हैं तो आप हमारे साथ हमारे YouTube channel DD UTTARAKHAND को सब्सक्राइब कर जुड़ सकते हैं। अब मुझे यानी संध्या सेमवाल को अभी के लिए दीजिए इजाज़त। जल्द मुलाकात होगी रोजगार समाचार के एक और नए अंक में रोजगार संबंधी कुछ और नई विज्ञप्तियों के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।